नमस्कार दोस्तों, khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये किताब है khortha gadya padya sangrah. अभी हाल ही में जो LDC का नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसमें ये सिलेबस में है और इसका क्लास तो हालांकि मैं करा चुका हूँ, लेकिन फिर भी आप लोगों ने डिमांड किया था कि फिर से कराना है, तो उसी के तर्ज पर ये आज पहला वीडियो अपलोड कर रहे हैं। इसमें हम लोगों को पढ़ना क्या क्या है पहले वो देख लेते हैं। इस किताब के संपादक हैं डॉक्टर A.K. Jha और इनका साथ दिया था शिवनाथ प्रमाणिक जी ने। गद्य भाग पढ़ना हमको इसमें, इस किताब से गद्य भाग पढ़ना है। इसमें दोनों चीज़ें हैं, गद्य भी है पद्य भी है। पद्य नहीं पढ़ना है, सिर्फ गद्य पढ़ना है। गद्य में कहानी है चार, एक manjho, धर्म करम, सोंध माटिक टान, चासा। इसके बाद लेख आता है, तीन लेख हैं, परपन सर्टिफिकेट, उड़ीस महात्म, खोरठा एगो स्वतंत्र समुद्र भाषा। इसके बाद संस्मरण है, बरवा अड्डक, अखई बोर, उड़ गेलक फुलवा, रह गेलक बास। इसके बाद यात्रा वृत्तांत है, दार्जिलिंग और गंगटोक यात्रा। सब चित्र है पुटी और पालू। जीवनी है दो, बड़का बुजुर्ग बिरसा, शेख भिखारी। एकांकी है डाह का। डाह नाटक हमें अलग से पढ़ना है इस सिलेबस में LDC के लिए, वो तो पूरा पढ़ना पड़ेगा। शुरू करते हैं क्लास आज का और देखते हैं हमारा पहला कहानी manjho. इसके लेखक हैं manjho के भुवनेश्वर साहू। थोड़ा इनके बारे में जान लेते हैं जो लेखक है। इनकर जन्म 8 जनवरी 1959 के साकुल पतरातू गांव में भेल हलै। इनकर बापक नाम रामकिशुन साहू, जे एगो बेस चनफनिया खेतिहर किसान लागत। इनका जन्म हुआ था 8 जनवरी 1959 को पतरातू के आसपास कोई सांकुल गांव है वहाँ पर। इनके पिता का नाम रामकिशुन साहू है, जो एक अच्छा चंचल बहुत तेज तर्रार खेतिहर किसान है। भुवनेश्वर साहू अपन विद्यार्थी जिंदगी बेस हुबगर और चढ़गर रहा था। साहू जी अपने विद्यार्थी जीवन में, स्टूडेंट लाइफ में अच्छा खासा तेज तर्रार थे। इनकर पढ़ाई लिखाई MA Khortha तक है, ये MA किए हैं और खोरठा में MA किए हैं। शुरुए ले साहू जी अपन माटी और मातृभाषा के प्रति बड़ी हुब। खोरठा भाषा के कहानीकार के रूप में ई अपन मोहरा बनाए रहल हथ। इनकर कहानी संतोख और कुलदीपा चर्चित है। manjho इनकर टटका आपगा रचना है।
ये दोनों जो है काफ़ी प्रचलित है, चर्चित है, इनका लेख है और इनका अपना मातृभाषा के प्रति लगाव है और अपना ये इसमें क्षेत्र में अपना इमेज बना रहे हैं, अपने आप को स्थापित कर रहे हैं। manjho भी इनका एक बहुत ही सुंदर रचना है। एकर संगे इनकर खोरठा कविता दिए कही के लई ललकै, देने का बोल के ले लिया, एगो पारिख नौ गो झोरा बड़ी चर्चा में है। एखन ई अपन मातृभाषा खोरठा में रचना कर रहा था। अभी ये अपने मातृभाषा खोरठा में रचना कर रहे हैं। ये तो कुछ परिचय हुआ हमारे लेखक जी का। अब आते हैं असली कहानी में, ठीक है, जो हमें पढ़ना है, हमारे सिलेबस में है। और ये कहानी बहुत ही मार्मिक है, अगर ध्यान से सुनिएगा तो आपके ये दिल को छू जाएगा। अगर आप पहले पढ़ चुके हैं तो समझ ही गए होंगे, और नहीं पढ़े हैं तो सुनिए ध्यान से, बहुत अच्छा कहानी है। रात के भरखर जुआनी, रात बिल्कुल भरपूर है। सगरे कुचकुचिया अंधारे राज, चारों तरफ जो है एकदम काला अंधेरा छाया हुआ है। आज के जैसा लाइट का बात नहीं वहाँ पर है, उसमें बिजली नहीं हुआ करती थी। कल्पना कीजिए उस समय का ज़माना है, ये बात है। चारों बाट सुनसान, इस सुनसान राते कखनू कखनू झिंगुर के बोली सुनाई पड़ो है। चारों तरफ सुनसान है और संसार में सुनसान रात में कभी कभी कहीं से झिंगुर का आवाज़ सुनाई पड़ता है, तो कभी दूर कहूँ कुकुर झाँय झाँय कर रहा था, तो कहीं दूर पर कुत्ता झाँय झाँय कर रहा है। कहीं भी झिंगुर का बोली सुनाई पड़ रहा है तो कहीं से कुत्ते के रोने का आवाज़ आ रहा है। गाँव के लोग अपन घर आंगन सुतल हथ, गांव का आदमी अपने घर आंगन में सोया हुआ है। एगो दूगो मुनीस गोरखिया दुआर तरह नाक डाको हथ। कोई जो काम करने वाले नौकर हैं वो दरवाजे पर बैठ के वो भी सो रहे हैं, ठीक है। नाक डाकना मतलब क्या होता है, सो रहे हैं। जकर नाकेक घर घरी राती सफा सुना है, इनका जो नाक का जो ये है आवाज़ है वो साफ साफ सुनाई पड़ रहा है, क्योंकि रात गहरा है, सारी तरफ शांति है, सन्नाटा है, इसमें एक आवाज़ मिल रहा है नाक का बजने का इनका, तो वो समझ में आ रहा है, सुनाई पड़ रहा है। ठाव ही बांस गजारे कखनो हुआ हुआ कर सियार भूखा हत। सामने में ही जहाँ बांस का गजाड़ है, बांस का झाड़ी है, वहाँ पर सियार भी हुआ हुआ कर रहा है। ये कल्पना कर रहा है कि रात कितना घना है, घनघोर रात है। ई आंधार रहते सब के सब निंदाए गेल हत, मकिन एक के आँखी नींद नाय, ओकर आँख ले खाली लोर बहो है। इस अंधेरी रात में सब के सब सो गए हैं, लेकिन एक है जिसकी आंख में आंसू नहीं, सॉरी नींद नहीं, आंसू है। एक के आंख में नींद नहीं बल्कि सिर्फ आंसू बह रहा है। कौन है वो? वो लागिक manjho. Manjho कखनो अपन लूल्हा हाथ के छुआ ही जकर में एगो फाटल चेथरा के पट्टी बांधल है, तो कखनो ऊपर देखा हिक जने छाइन के कोटा पाठी आर काही जाही जिनिस देखा है। कखनो ढिबरी देखा हिक जे ढेर देरी से धुई धुई कर निझाए वाला है। manjho रो रही है। क्यों रो रही है अभी आगे मालूम चलेगा हमें। फिलहाल यहाँ जो लिख रहा है कि कभी वो अपने लूल्हा हाथ को, लूल्हा हाथ क्या होता है, हाथ में चोट लग गया है इसको, कैसे लगा है कहानी में आगे है। अपने हाथ को देख रही है जिसमें फटा हुआ कपड़ा का पट्टी बंधा हुआ है, तो कभी जो छत है घर का उसको देख रही है, और कभी जो ढिबरी जल रहा है। ढिबरी क्या होता है? ढिबरी जब लाइट नहीं थी ना तो ग्रामीण क्षेत्रों में खास करके इस्तेमाल किया जाता था। जैसे कोई बोतल है, छोटा सा बोतल होता है ना, सिरप का बोतल, यूं ढक्कन में छेद करके कपड़ा पास कर देते हैं इसमें, ठीक है, ऊपर में थोड़ा सा, नीचे लंबा, और इसे मिट्टी का तेल डाल देते हैं और इसमें आग लगाते हैं तो ये जलता है, मोमबत्ती की जैसे जलता है, ढिबरी कहते हैं इसको। उसको देख रही है जो कि अब बुझने वाला है, लेकिन बुझा नहीं है। मगर निझाइल नखई कखनो ठामी सुतल खटली में अपन माय के देखा है। कभी सामने में उसकी माँ सोई हुई है उसको देख रही है। जे अपन बेटी manjho खातिर बैस ले बैस बर हवान कर हलिक, ई सोचते कखन ओकर आँख लाग गेलक। कभी अपने माँ को देखती है जो अपने बेटी manjho के लिए अच्छा से अच्छा लड़का देख रही है शादी के लिए। यह सोचते कखन ओकर आँख लाग गेलक, ये सोचते हुए कभी उसका कब उसका आँख लग गया पता नहीं चला। चलिए नींद आ गया उसको। आगे क्या होता है, झलफले खबर पहुंचल सांडी जय डी है manjho के बिहर विनोद संगे तय भेल हलै। सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग ये खबर सांडी पहुंच जाता है जहाँ पे manjho का विनोद के साथ शादी तय हुआ रहता है। विनोद दोहरी गात के गौर नार 21 बछर चनफन और चटगर जुआन। विनोद जो था अच्छा शरीर, हेल्दी शरीर वाला लड़का था, गोरा था और 21 साल का, बहुत ही चंचल और अच्छा जवान लड़का था। ओकर बाप गणपतिया एक नंबर के ललचीहा आदमी। उसका बाप जो था गणपतिया एक नंबर का लालची आदमी था। वो अपन बेटा विनोद के लेल गिरिडीह बियाह के बात चलावल हल, जहाँ बेस टका कौड़ी तिलक रुपये और अनठकान दहेज मिले के बाद तय भेल भई गेल हलै। अपना बेटा विनोद के लिए गिरिडीह में शादी का बात चलाया था, जहाँ अच्छा खासा तिलक मिलने का बात वहाँ पे हो गया था। मुदा तनी कन्याएं बेसी उमरगर हली, लेकिन लड़की थोड़ी उम्रदराज थी, उम्रदार थी। विनोद के बाप के ई रिश्ता मंजूर भय गेल हल किले ना तिलक बेस मिल हल। विनोद के बाप को ये रिश्ता मंजूर हो गया था, लड़का से ज़्यादा बड़ी लड़की थी, मंजूर हो गया था क्योंकि वहाँ पे दहेज अच्छा मिल रहा था, तिलक अच्छा मिल रहा था। तिलक मतलब दहेज होता है। जखन विनोद के ई बात के पता चलल तो ई बियाह करे के लेल सफा मना कर दिलै। जब विनोद को ये बात मालूम चला कि मेरा बाप रेडी हो गया है शादी के लिए, तो वह साफ साफ मना कर दिया, नहीं मैं वहाँ शादी नहीं कर सकता। घूर बच्छर रजरप्पा के नजके गाँव ले जखन रिश्ता आयल तो कन्याएं manjho विनोद के पसंद भई गल रहे। अगला साल जब ये बात हुआ गिरिडीह में, उसके अगला साल जब रजरप्पा से ये manjho का रिश्ता आता है तो विनोद को ये पसंद आ जाती है। मुदा कम तिलक दहेज दिए कारण गणपतिया ई रिश्ता के मंजूरी ना दिलक। लेकिन कम पैसा दहेज देने के कारण गणपतिया जो विनोद का बाप है उसको ये रिश्ता मंजूर नहीं होता है। विनोद manjho के रजरप्पा मेलाए देखे हलक। ई बात अपन घरे विनोद अपन माय के कहियो दिल हल। विनोद जो है रजरप्पा में देखा के मेला में manjho को देखा था और ये बात अपने घर में अपनी माँ को बोल दिया था, माय हम बियाह करबो तो रजरप्पा में, और ना तो एखन 5 बछर तक बियाह नहीं करबो। कि हम शादी करेंगे तो रजरप्पा में करेंगे, manjho से करेंगे, और नहीं तो 5 साल भूल जाओ, 5 साल शादी नहीं करेंगे हम। गणपति हलक किसान, खेती बाड़ी करे वाला, घर करना चलवे में एकाई विनोद के माय थक जा हली, से ले विनोद के बियाह झुनझुनात दरकार हलै। गणपति जो था, इसका विनोद का बाप किसान था, खेती बाड़ी करता था, घर चलाने में अकेले विनोद की माँ थक जाती थी, इसीलिए विनोद का शादी का जरूरत था, बहुत जरूरत था। जखन गणपतिक बेटी छौआ गुलेन हलथिन तखन माय के मददो कर दे हलथिन। जब गणपत का बेटी सब था, मैं विनोद की बहन लोग थी, तो अपनी माँ का हेल्प कर देती थी। मुदा एखन ओकर घरे खटे वाला जनिक मध्य एगो विनोद के माय, लेकिन अभी उसके घर में काम करने वाला केवल विनोद की माँ है। बेटी छवन अपन अपन ससुर घर चली गई थी। लड़की सब जो है सबका शादी हो गया है, अपना अपना ससुराल चली गई है। से ले विनोद के बियाह तय भेल ओकरे पसंद के मुताबिक, इसीलिए विनोद का शादी तय होता है उसी के पसंद के हिसाब से कि भाई शादी करना जरूरी है। अब बोलता है करेंगे उसी से, नहीं तो नहीं करेंगे, ठीक है भैया कर ले, तब वो करो।
फागुन तृतीया के दिने हरदी रंगाई गेल हल और बिहाक दिन अगला परब नवमी के तय भेलै जे दिन कन्या के लगन बांधे जितला तकर 2 दिन पहले रजरप्पा ले खबर सांडी पहुंच गल कि कन्या पांचों अंगुरियन कटाई गेल है। देखिए कहानी कैसे मिला है यहाँ पर लाके। सब कुछ हो गया था कि फागुन के तृतीया में हल्दी रंगा गया था और शादी जो है नवमी के दिन तय हो गया था। कन्या को कुछ दिन के बाद, 2 दिन पहले जिस दिन जाना था कन्या का लगन बांधने के लिए, या क्या कहते हैं लगन लेके जाता है ना शादी के पहले, वो जाना था। उस समय 2 दिन पहले खबर आता है रजरप्पा से सांडी कि कन्या का पांचों उंगली जो है वो कट गया है, हाथ का पांचों उंगली कट गया है। इसीलिए कहा था ना लूल्ही मतलब उंगली सब कट गया, हाथ का, हाथ लूल्हा हो गया, ठूठा हो गया। बस समझ गए। इसमें याद रखिएगा कि सांडी और रजरप्पा गांव का नाम दिया हुआ है ना, ये दो जगह है। रजरप्पा लड़की का घर है और सांडी किसका घर है, लड़का का। क्वेश्चन पूछ सकता है। ये खबर बोनक आग तरी टोला मोहल्ला में पसर गया। यह खबर जो है जंगल में आग की तरह चारों तरफ फैल जाता है। विनोद के घरे तो हाव हाव गोहर हवे लागल, हम अपन बेटा के लूल्ही ठूठी कन्या से अब कैसे देबै, की दुनियाई लड़की के अकाल पड़ गया है। ता तक दोसर कहलक मार तो लड़की के तकदीर फूटल है जे हमर लड़कवा के नाय भाई कह के भाग्यवाद के सहारा लेके चुप रही गलक। अब सुना कि लड़की का हाथ कट गया है तो तरह तरह का बात होने लगा, चूँकि कुछ हुआ नहीं है, अभी शादी हुआ नहीं है, लगन हुआ नहीं है, तो भैया अपन मौका मिला तो अपना सब जो अपना पेट में गैस था सब निकाल दिया कि नहीं हम लूली ठूठी लड़की से शादी कैसे देंगे। तो कोई कहता है कि किस्मत खराब है लड़की का चाहे लड़का का, ठीक है, ये बात होने लगी। आप विनोद की करें, आप बेचारा विनोद क्या करेगा, फंस गया। कैसन तो सपना देखल हलक कि आर की हो गलक। सपना क्या देखा था और क्या हो गया, ये तो मने मने अपना ख्वाब सजा रहा होगा कि चलो 2 दिन बाद शादी है, लगन है, फिर शादी करने जाएंगे, लेकिन मालूम चलता है कि हाथ टूट गया, हाथ कट गया। एक फिल्म देखें, कौन फिल्म है वो, शाहिद कपूर का, कौन सी मूवी है? ऐसा होता है ना कि शादी के पहले वो जल जाती है दुल्हन, लेकिन फिर भी शादी करता है। कौन सा मूवी है? घरक पीड़ाई बैस विनोद मूड़ धर भाव हलक की करो। घर के बाहर दरवाजे पे बैठ के वो माथा पर हाथ लेकर सोच रहा था क्या करे। ताले हम बारंबार कह हलियो उ घरवा बेस नखै। तब तक ये बात सुनना पड़ता है कि हम तो बार बार कह रहे थे कि वो घर सही नहीं है, हुआ बिहा नाय कर, हमर बात तनिको नाय एकर गोदी ढुकलै, कि मेरा बात इसके दिमाग में जरा भी नहीं घुसता है।
एकर बिहा ठूठी छौड़ी से। तनिकुन पढ़ लिख लेलक तो बुझलक अपने के लाट साहब। इसका शादी होगा ठूठी लड़की से। थोड़ा सा पढ़ लिया तो अपने आप को लाट साहब समझ रहा है। अरे बुढ़ाई गेलो, हमनियों के बुद्धि ज्ञान है, जेटा लिखल रहतो ओहटे हतो ओहे हतो। हम लोग बूढ़ा हो गए हैं, हम लोग को थोड़ा समझदारी है, ज्ञान है, जो लिखा रहता है ना वही होता है। आप कल्पना कीजिए ये बातें कौन बोल रहा होगा। <laughs> विनोद के बाप बोल रहा होगा, गणपतिया। विनोद के बाप गरगरलक आर जय करे भगवान मंगले करे, अब हमरा के बोले नहीं पारतक। गणपति हकद उठलक। मौका मिल गया ना सब कुछ का, क्योंकि दहेज नहीं मिल रहा था यहाँ पे। तो कहता है अब जो करेगा, जो करता है भगवान अच्छे करता है, अब कोई हमको दोष नहीं दे सकता है रिश्ता को तोड़ने में। विनोद मन मार के रह गलक और मनक कथा मन ही रखल। विनोद कुछ नहीं बोलता है, अपना मन को मार के रह जाता है। ठीक है भाई, अब क्या करेंगे, ठीक हो, अब हम बियाह नहीं करबो, हमरा कच्चा कौड़ी दे, हम रांची जाए के और पढ़ब। मने एक जुगत भाई के विनोद बाप के कह दिलक, ठीक हो, ई भला कि तोय पढ़ाई कर तो कहले जो। विनोद के बाप सही दिलक। यहाँ पर वो कहता है कि ठीक है, हम जो है शादी नहीं करेंगे, अब हमको कुछ पैसा कौड़ी दो दीजिए, हम रांची जाएंगे और पढ़ाई करेंगे। तो कहता ठीक है, तुम जो बोला पढ़ाई करेंगे, जाओ पढ़ाई करो। विनोद का बाप जिसको है उसकी बात पर सहमति दे देता है, ठीक है जाओ। दोसर दिन विनोद रांची जाए वाला बसे में बैस गेलक और बीतल दिनक आँखी दृश्य देखल, दृश्यटा देखे लागल। अगला दिन विनोद जो है रांची जाने वाले बस में बैठ जाता है और जो दिन बीत गया था उसका दृश्य आंखों में उसका घूमने लगता है। रजरप्पा के मेलाएं, अब यहाँ देखिए कहानी बताएगा कि कैसे उसका भेंट होता है manjho से। रजरप्पा के मेलाएं अपन बहनोई के संग घूरे हैं। रजरप्पा के मेला में अपने जीजा जी के साथ वो घूम रहा है। और बहनोई दूर ले manjho के दिखाई दिलक। उसका जीजा जो है दूर से ही manjho को दिखा देता है। manjho विनोद के दीदी के संग मेला में घूर रही। manjho जो है विनोद की दीदी के साथ में घूम रही थी। संगे गाँव एक आठ संगी बेटी छुआ हलथिन, साथ में और भी गांव की लड़की लोग थी। manjho कखनी कखनो चूड़ी की दुकान तो कखनो टिकली बेचवैया के पास जाही। manjho जो है कभी चूड़ी का दुकान में जाती है तो कोई वही जो बिंदी बेचता है उसके पास जा रही है। गौर नार 18 बछड़ी के बेटी छुआ manjho, अच्छी ये गोरी नारी थी, 18 साल की लड़की थी। स्नो पाउडर नखवेसर कनपासा हाथ भर लिए हिया हुआ चरे नियर फुदक बुलही। मतलब अपना तैयारी करके गई है, हाथ भर चूड़ी है, कभी यहाँ कभी वहाँ, चिड़िया के जैसी वो फुदक रही है, अपना मेला में घूम रही है। जखन विनोद के दीदी manjho के कह दिली कि एहे हमार भाई विनोद हके, तो दियो के आँख मिल गए। लेकिन जब विनोद की दीदी बोल देती है कि देखो वही मेरा भाई है, इससे तुम्हारा शादी होने वाला है, तो दोनों की नज़रें मिल जाती है। बेचकुन manjho तनी शर्मायो गेले, मुदा मने मन वह पसंद कर लेलिक। थोड़ा शर्मा गई लेकिन मन ही मन पसंद भी कर ली थी, चलो ठीक है। कखन जब बस छुटलक विनोद के मन तखन घूर अयलै जखन बसवा में तनी से ब्रेक मरलै। इसमें बस कब निकला वहाँ से पता नहीं चला। विनोद को तब होश आया जब बस में थोड़ा ब्रेक लगाता है। विनोद तो खूब भावे लागला कि अब का करो, ऐसने भावते वो रांची पहुंच गया। विनोद जो है सोचने लगा कि क्या करें, अजीब सा उलझन में फंस गए हैं। ये सोचते सोचते वो रांची पहुंच जाता है। हुंदे लूला हाथ ले manjho रांची के मेडिकल अस्पताल में बेड में सुतल ही ओकर आँख ऊपर दने पंखा के घुरते ताके लागल और ओकर मुड़े घूरे लागलक झारे झूम ढेकी साड़ा धूमधाम। यहाँ तो ये रांची पहुँच गया और manjho भी रांची पहुँच जाती है मेडिकल कॉलेज, शायद रिम्स पहुँची होगी। वहाँ बेड पे सोई हुई है और ऊपर जो पंखा घूम रहा है उसको देख रही है और ताक रही है, और उसके दिमाग में घूम रहा था वो ढेंकी का साड़ा। ढेंकी क्या होता है? एक पुराने ज़माने की लकड़ी का बना होता था, जिसमें धान कूटते थे। <clears throat> इस तरह होता था। यहाँ पे एक लकड़ी रहता था और यहाँ पे लोहा का बना होता था। इस जगह पे ये क्रॉस रहता था, यहाँ पे दबाने से ये ऊपर जाता था और छोड़ने से ये झटके के साथ नीचे आता था। यहाँ नीचे गड्ढे में धान रहता था, उस पर जोर से पड़ता है और धान जो है, धान से चावल अलग हो जाता है। इसी में उसका हाथ घुस गया था। देखिए आगे आपको मालूम चलेगा। घर आंगना गहगहा है हलै manjho के बिहा के सरजाम। अब manjho के शादी का तैयारी हो रहा था, सारा घर जो है मेहमान से भरा हुआ था। भौजी ढेंकी कुटा हलिक और manjho उसकावत हलिक। उसकी जो भाभी थी वो उस ढेंकी को चला रही थी और manjho जो है उस गड्ढे में से धान को उल्टा रही थी, पलटा रही थी, ताकि ऊपर नीचे हो जाए और धान जो नीचे बैठ गया है ऊपर आ जाए, उसका भी धान अलग हो जाए, चावल अलग हो जाए। कखन जे ढेंकी उखर काड़ी से पड़ल manjho के फहम नाय, से समय हाथ काड़ी में हल। काड़ी कहते हैं उसको, जो गड्ढा रहता है ना, काड़ी कहते हैं। कब जो ढेंकी का उखर जो है, वो उखर जिसमें चोट लोहा लगा हुआ है उखर, वो कब उस गड्ढे में जाता है कि manjho को समझ में नहीं आता है। उस समय manjho का हाथ जो है उस गड्ढे में था। बस पांचों अंगुली काड़ी में कट के रह गलक, ठूठे हाथ ऊपर। पांचों उंगली जो है वहीं कट के रह जाता है, सिर्फ ठूठा हाथ जो है बाहर निकलता है। लहू से काड़ी भर गल, खून से पूरा गड्ढा भर जाता है। यह भावत manjho मने मन कहे लगली। यही सोचते सोचते manjho कहने लगी, अब तो हमर बियाह नहीं होतक। ये सोच आँख ले झरझर लोर ढरके लगलक। अब तो मेरा शादी नहीं होगा, यह सोच के उसके आंखों से आंसू बहने लगता है। तब तक manjho शब्द के साड़ा काने पहली। तब तक वो कान में उसके एक आवाज़ आता है, manjho. हिंदे हुंदे चकर मकर थनवे लगली। तब तक विनोद manjho के पास जाए लड़ाई लगा। इधर उधर वो देखने लगी। तब तक जो विनोद है वो वहाँ उसके सामने जाके खड़ा हो जाता है, यानी कि आवाज़ विनोद देता है। विनोद जो है <laughs> रांची पढ़ने नहीं गया था, बल्कि manjho के पास पहुँच जाता है। आपन ठूठा हाथ नुकवे लागले manjho, अपना टूटा हुआ हाथ जो है, जो कट गया था, वो छुपाने लगती है। तब तक विनोद ओकर हाथ के चुमा ले लेलक। manjho के मुँह ले कोनो बात नहीं उसरे लागले। manjho के मुँह से कोई बात नहीं आ रहा था। manjho जखन विनोद के चीन लेलिक तखन तो दियो आँख के एक बेर जोर बांधि देलक। जब विनोद पहचाने कि विनोद वही विनोद है manjho, तब उसको आँख से आंसू निकले लगा। वो फफके लगले। विनोद कह उठल, चुप रहो आर बेसी नाय कान, हमें बियाह करबो तो तोरे संग। तो चुप रहो और ज़्यादा मत रो, हम शादी करेंगे तो तुम्हारे ही साथ। manjho एक बेर फिर आँख विनोद के तोली और कह उठली, ई जनियो के कि हम लूढ़ी टूटी भई गेलों। अपने आप को <clears throat> संभाली और बोली कि यह जानती हुए भी कि मैं लूल्ही हो गई हूँ। हाँ, सब जानियो के हमरा रोके वाला केव नाय है ई दुनिया में, हमार बापो नाय। विनोद निडर होकर कह उठल और manjho के आँख के लोर पोंछ देलक कि हाँ, ये जानते हुए भी कि तुम्हारा उंगली नहीं है, फिर भी हम तुम्हारा साथ तुमसे शादी करेंगे, हमको रोकने वाला कोई नहीं है, मेरा बाप भी नहीं है। विनोद के आँखों भर भर लोर भर गलक। विनोद का आँख से भी आंसू निकलने लगा। तोर अस्पताल से छुट्टी है जितो तब तोर हमार बियाह होतक, अब हम जा हियो भाभिया नहीं कि तुम्हारा साथ छुट्टी होगा यहाँ से तब हमारा शादी होगा, तुम चिंता मत करना। कह के विनोद बेडरूम से बाहर भई गलक। manjho के माय कोनवा में डढ़ाई के सब सुन लेलिक, ओकरो आँखी लोर। manjho की माँ जो है वहीं किनारे पे कोने पे खड़ी होके सब सुन रही थी, उसके आंख से भी आंसू निकल रहा था। वो विनोद के पछू बाट ले चाल करे खोजली, मुदा मुँह ले सब नहीं फूटल। वह विनोद से पीछे तरफ से बात करना चाहिए, लेकिन मुंह से कोई शब्द नहीं फूटता है, नहीं बोल सकती है। पर विनोद के तकदीर आपन डहर ले हटाए के तकदीर कर देखवलक। manjho के नवा जिंदगी मिललक। बाद में विनोद का जो तकदीर जो हट रहा था वो फिर से तकदीर में आ गया और manjho को ज़िंदगी में एक नया जीवन मिलता है। ठीक है, ये था कहानी manjho। उम्मीद करते अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। LDC के लिए तैयारी हो रही है। इसके बाद अगला कहानी होगा धर्म करम, उसको और पढ़ेंगे अगले class में। ठीक है, चलिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। CGL के लिए भी प्रैक्टिस सेट शुरू करेंगे हम, उसको पूरा करेंगे। उसमें लगभग 4000 क्वेश्चंस है CGL का, वो पूरा करेंगे। धन्यवाद।